दोस्तों आप ये देख रहे हैं गेंदे के पौधा और गेंदे के पौधे पे अत्यधिक फूल कैसे लेते हैं, इसका मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगा। और दोस्तों आप आपके सामने देख सकते हैं जो इसकी पत्तियां हैं, पत्तियां इसकी फोल्ड हो रही हैं और इसका भी देख सकते हैं, इसे इसको थोड़ा सा मैंने पहले लगा रखा था। ये देखिए इसमें इसमें बर्ड्स बहुत ज़्यादा मात्रा में आए हुए हैं। दोस्तों इसमें एक जो आम प्रॉब्लम है मैं आपको बता दूं, आप देख सकते हैं इसकी पत्तियां फोल्ड हो रही है और फोल्ड होकर धीरे धीरे पत्तियां देख देख सकते हैं ये ये जलने लग रही है। दोस्तों ये इस समय जो भी गेंदे के पौधा लगा रखा है सभी गेंदे के पौधे में ये कंडीशन जरूर आ रहा होगा, क्योंकि दोस्तों धीरे धीरे ठंडी बढ़ने आ रही है और इस समय अगर इसको आप अच्छे तरीके से आप दवा का छिड़काव नहीं करेंगे तो बिल्कुल गेंदे का पौधा आपका ख़राब हो जाएगा। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि मैं 15 से 20 दिन तक थोड़ा सा <clears throat> फीवर होने की वजह से मैंने अपने पौधे पे ध्यान बिल्कुल नहीं दे पाया। तीन चार दिन चार दिन पहले मैंने इस पर एक दवा का छिड़काव किया ताकि कुछ अच्छी कंडीशन पे ये आपको दिख रहे हैं, नहीं तो बिल्कुल ये जो पत्तियाँ भी देख रहे हैं बिल्कुल पत्तियाँ ये जिस तरीके से जल रही है एकदम पूरा जलने नुमा हो गई थी। तो 3 से 4 दिन पहले जो दवा का हम छिड़काव किए थे, आज दोबारा उस दवा का छिड़काव करने जा रहे हैं। आपको सोचिए हम, हम आपको दिखा दें। तो दोस्तों सबसे जो पहला इस पर आपको काम क्या करना है, आप, आ, आप अपने गार्डन में अगर गेंदे के पौधा लगा रखे होंगे तो सबसे जो फर्स्ट फर्स्ट काम है इसमें आपको देना है फर्टिलाइज़र। जैसे फर्टिलाइज़र में आप नोट कर लीजिए, इसे आप ले लीजिए सड़ी हुई गोबर की खाद, या अगर आपके पास लीफ कंपोस्ट है तो आप लीफ कंपोस्ट भी ले सकते हैं। लेकिन देखिए हम सड़ी हुई गोबर की खाद ले लिए हैं और इसमें आपको मिक्स क्या करना है, जैसे देखिए कम से कम ये 3 से साढ़े तीन के जी तो मैंने सड़ी गोबर खाद ले रखा है और इसमें आपको लेना है नीम खली। दोस्तों ये जो डिजीज़ आप देख रहे हैं गेंदे के पौधे पे, इसमें नीम खली का भी बहुत अहम रोल अदा करता है और इसको मिट्टी में मिक्स करना नीम खली को। नीम खली को दोस्तों हम बता दें आपको कि अगर 1 के जी सड़ी हुई गोबर की खाद है तो उसमें 100 से 200 ग्राम तक आप मिक्स कर सकते हैं नीम की खली। देखिए मैंने मिक्स कर दिया और उसके बाद एक बहुत बेहतरीन चीज़ हम मिक्स करने जा रहे हैं, आपको बता दें अगर आपके पास उन्नीस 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 एन पी के होगा तो इसको दोस्तों आप ज़रूर मिक्स करिए। इस कंडीशन पे या तो गुलदाउदी का पौधा हो या गेंदे का पौधा है, इसमें बहुत बेहतरीन इसका काम होता है। जैसे दोस्तों कितना मिक्स करना है, 1 के जी सड़ी हुई गोबर की खाद में, वर्मी कंपोस्ट में, लीफ कंपोस्ट में आपको ये 10 ग्राम तक ये मिक्स करना है, ये आपको ध्यान रहे। हम इसमें 30 ग्राम से 35 ग्राम इसमें हम मिक्स कर ले रहे हैं, क्योंकि 3 से साढ़े तीन के जी इसमें गोबर है की खाद है और इसको हम मिक्स कर लें। दोस्तों जो एन पी के होता है ये ऑर्गेनिक होता है, मार्केट में आपको ऑर्गेनिक एन पी के मिल जाएगा। बहुत ही बेहतरीन इसका उपयोग है इस कंडीशन में। अब इसको करना क्या है कि अच्छे तरीके से पहले आप इसकी मिट्टी की आप गुड़ाई कर दें। मिट्टी की दोस्तों गुड़ाई करने के बाद ही आप इसमें फर्टिलाइज़र का यूज करिएगा, क्योंकि दोस्तों गुड़ाई करना भी बहुत ज़रूरी है। तो हम सभी पौधे के मिट्टी की गुड़ाई कर देते हैं।
सभी पौधे की हम मिट्टी की गुड़ाई कर दी है अच्छे तरीके से। अब आपको जो ये खाद है, इस खाद को आप चारों तरफ, चारों तरफ से दे दीजिए। और दोस्तों देने के बाद इस तरीके से अगर आपको रिक्वायरमेंट रिक्वायरमेंट है तो आप दे दीजिए पानी, नहीं रिक्वायरमेंट है तो आप पानी नहीं दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन दोस्तों 24 घंटा बाद आप इसे पानी ज़रूर दे दीजिएगा। दोस्तों हम बाद में सभी में दे देंगे इस खाद को। उसके बाद इसमें आपको करना क्या है कि आप ये देख रहे हैं जो ये मैंने दवा का छिड़काव किया और कौन सा दवा का छिड़काव किया हुआ आप नोट कर लीजिए। ले लीजिए 1 लीटर पानी। इस 1 लीटर पानी में आपको सबसे पहले क्या लेना है, नीम ऑयल लेना है। नीम ऑयल दोस्तों तो ये इस पर बहुत बेहतरीन तरीके से काम करता है। और 1 लीटर में कितना लेना है, 2 से 3 एम एल हम यूज करते हैं अपने इस नीम ऑयल को। आपके पास जो नीम ऑयल होगा जितने क्वांटिटी में यूज करते होंगे उसे आप यूज कर लीजिएगा। दूसरा चीज़ इसमें मैंने यूज किया था, आप ये देख रहे हैं ये बायोएंजाइम में लहसुन, अदरक और मिर्च का। आई बटन पे लिंक है, कैसे इसे बनाते हैं आप जाके देख सकते हैं। ये बहुत बेहतरीन इंसेक्ट के ऊपर ये काम करता है, ठंडियों के मौसम में बहुत अच्छा काम करता है दोस्तों। आप इसे ज़रूर बनाइए और बना के यूज करिए। इसे 1 लीटर में कितना यूज करना है दोस्तों, मात्र इस समय हम इसमें 2 एम एल बस यूज कर रहे हैं। अब इसको अच्छे तरीके से हम घोल लेते हैं। घोलने के बाद इसको स्प्रे पंप में हम इसे भर लेते हैं। दोस्तों इसको हम छान लेते हैं। दोस्तों छानना ज़रूरी इसलिए है कि स्प्रे पंप में ये कहीं जाके ये फंस जाता है और छिड़काव करने में बहुत दिक्कत होता है। अब दोस्तों आपको करना क्या है कि अच्छे तरीके से इसको पूरा नहला देना है, ऊपर से नीचे तक पूरा पत्ते को, जड़ को भी अच्छे तरीके से इस तरीके से आप नहला दीजिए। और दोस्तों मैं बताऊं आपको कि ये 3 दिन पहले मैंने इसका छिड़काव किया था, बहुत अच्छे तरीके से पौधे पे ये काम किया था। और आज मैं दोबारा इसके छिड़काव कर रहे हैं। और मैं एक चीज़ बात आपको बता दूं कि हर 3 से 4 दिन पर लगातार आप 3 से 4 बार इसका छिड़काव कर दीजिए। जो पत्ते जल रहे हैं, जो पत्ते फोल्ड हो रहे हैं, बिल्कुल ये ख़त्म हो जाएंगे। और यही रोग इस समय गुलदाउदी के पौधे पे भी इस समय बहुत तेज़ी से आ रहा है, तो इसी को आप उस पर भी यूज कर सकते हैं। आप देख सकते हैं, देखिए जिस तरीके से ये इसका भी पत्ता जलना शुरू हो गया है। देखिए इस तरीके से ये पत्ता जल रहा है, तो छिड़काव करना आपको इस पर भी बहुत ही ज़रूरी है। देख सकते हैं ये। उसके बाद दोस्तों हम आपको बता दें कि ये आप नोट कर लीजिए कि हर तीसरे दिन या चौथे दिन इसको आपको रिपीट करना है कम से कम 3 बार। दोस्तों 3 बार आप इस पर रिपीट कर देंगे तो आपके गेंदा का पौधा बिल्कुल अच्छे तरीके से ग्रो करेगा। और जो बर्ड्स आप ये देख रहे हैं, ये इतनी ज़्यादा मात्रा में दोस्तों ये बर्ड्स आएगा कि आप अपने पौधे पे फूलों की संख्या गिन नहीं पाएंगे। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। मिलते हैं आपसे न्यू वीडियो न्यू टॉपिक के साथ। धन्यवाद।